गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बच्चों कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और अपने टेस्ट की अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। तो जैसे बच्चों हमारा अध्याय सात जो हमने आपको स्पष्टीकरण यानी कि मैंने उसको एक्सप्लेन कर दिया आपको, अब आज मैं उसके एक्सरसाइज आपको बता दे रही हूँ। तो अभी आपको उसको ध्यान से सुनना है, मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ और इसके बाद मैं इसकी पिक्स खींच के आपको होमवर्क आज मिल जाएगा, ठीक है। तो बच्चों पहले में क्या था कि हमारा अध्याय है सोने का हिरण। सोने के हिरण में पहले तो हमें इसके शब्दार्थ को जानना है। आप शब्दार्थ को सुनिए ध्यान से। कुलाचे, कुलाचे का अर्थ होता है छलांग लगाना। छकाया यानी भगाया, दौड़ाना। प्राण पखेरु यानी कि प्राण निकल जाना, जान का निकल जाना। निशक्त होता है बच्चों बिना शक्ति का। मंशा यानी इच्छा, इरादा। षड्यंत्र का अर्थ होता है कि चालबाजी। रहस्य का होता है कोई गुप्त बात। विचलित का अर्थ होता है भयभीत। और आश्वस्त का अर्थ होता है बच्चों की निश्चिंत, किसी बात से आश्वस्त हो जाना, निश्चिंत हो जाना। हितैषी का अर्थ होता है बच्चों जो भला चाहने वाला होता है। कलुषित यानी कि अपवित्र, अच्छे विचार का नहीं। आघात का अर्थ होता है ठोकर या धक्का। बिछोह का अर्थ होता है बिछड़ जाना या अलग हो जाना। उल्लंघन यानी लांघना, अवज्ञा करना। तपस्वियों यानी कि साधु का वेश। क्षत विक्षत का अर्थ होता है कि नुकसान पहुंचाना। अंतःपुर का अर्थ होता है बच्चों राजमहल। और बलिष्ठ का अर्थ होता है बलवान। तो ये आपका शब्दार्थ हो गया। अब शब्दार्थ के अर्थ बाद आता है बच्चों भावार्थ। भावार्थ मैं आपको कुछ समय के बाद उसको सेंड कर दूंगी, लेकिन भावार्थ में हमें कुछ ही करने हैं। जैसे जो रेखांकित अंश, जैसे मैंने आपको इसके पहले भी लिखवाया है कि रेखांकित अंशों के संदर्भ सहित व्याख्या करनी है। बट चूँकि अभी हमारे एग्जाम इस प्रकार से हो रहे हैं, लेकिन हम इसको पूरा करेंगे, तो इसको मैं आपको बाद में होमवर्क वाइज सेंड कर दूंगी, जिससे आप भावार्थ को लिख लीजिएगा। एक्सप्लेन तो मैंने आपको कर दिया है सारा। अब यहाँ पे हम भावार्थ के थ्रू उस चीज़ को समझ भी जाएंगे। जैसे कि सभी बच्चे जानते हैं, भावार्थ में हम रेखांकित अंशों को संदर्भ से व्याख्या करते हैं, तो उसमें पाठ का कुछ अंश हम लेते हैं और जितने का हमें अर्थ बताना उसको रेखांकित कर लिया जाता है। इसके बाद बच्चों उसी के प्रश्न बनते हैं कि प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो आप संदर्भ क्या लिखोगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक बाल राम कथा के अध्याय सात के सोने के हिरण से ली गई है। ये आपका संदर्भ हो गया। अब इसके बाद बच्चों आता है फिर व्याख्या। तो व्याख्या में जो हम स्पष्टीकरण मैं आपको जो एक्सप्लेन करती हूँ वही हमें लिखने के लिए आता है। तो ये मैं आपको होमवर्क वाइज बाद में सेंड करूँगी। अभी के लिए हमने शब्दार्थ देख लिया है और अब हम देखेंगे क्वेश्चन आंसर।
तो क्वेश्चन आंसर में बच्चों ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि यही आपके पोर्शन है। पोर्शन का मतलब ये है कि जो आपका संडे टेस्ट होगा, उस संडे संडे टेस्ट के लिए ये क्वेश्चन आंसर को इम्पोर्टेंस है, तो उसको ध्यान से सुनिएगा और इसको आज ही मिल जाएगा तो उसको नोट डाउन कर लीजिएगा और इसको रीड कर लीजिएगा तो आपको टेस्ट में देने में आसानी होगी। ठीक है, तो हमारा पहला क्वेश्चन है, रावण क्यों प्रसन्न था? रावण इसलिए प्रसन्न था क्योंकि उसकी चाल सफल हो गई थी। मारीच ने अपनी भूमिका को अच्छी तरीके से निभाया था। अब आता है बच्चों हमारा प्रश्न नंबर दो, सीता क्यों विचलित हो गई? मायावी पुकार सुनकर या मायावी पुकार सुन सीता ने समझा कि राम किसी मुसीबत में है, इसलिए वह विचलित हो गई। प्रश्न नंबर तीन, रावण किस वेश में सीता के सामने गया? तपस्वी के वेश में सीता के सामने गया कौन? रावण। सीता के आभूषण किसने उठाए? सीता के आभूषण वानरों ने उठाए। रावण ने सीता को ले जाकर कहाँ रखा? रावण ने सीता को पहले अंतःपुर में और बाद में अशोक वाटिका में बंदी बनाकर रखा। अब आता है बच्चों प्रश्न छः, रावण चिंतित क्यों हो गया? उसने क्या किया? सीता ने राम के बल कौशल की खूब प्रशंसा की थी और कहा, राम तेरा सर्वनाश कर सकते हैं। यह सुनकर रावण चिंतित हो गया। उसने अपने आठ बलिष्ठ राक्षसों को राम लक्ष्मण की निगरानी के लिए कहा। अब आता है रावण ने राक्षस राक्षसियों को क्या निर्देश दिए? तो रावण ने राक्षस और राक्षसियों को ये निर्देश दिए कि वह सीता को चोट ना पहुंचाएं, केवल उन्हें अपमानित करते रहें। तो ये उनको दिया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।